स्वागत है दोस्तों आज के इस ऑनलाइन GURUNEETi के अंदर। आज हम लोग GURUNEETi फर्स्ट BOTANY की, जो कि है cell the unit of life के बारे में डिस्कशन करेंगे। मैं आपके सामने Lalit Soni, team BOTANY CLC SIKAR से। आज बच्चों हम लोग बात करेंगे सेल बायोलॉजी में जो फर्स्ट चैप्टर है cell the unit of life के क्वेश्चंस के बारे में। वो क्वेश्चन जो 2013 से 2022 तक एग्जाम में आ चुके हैं, हम उन सारे क्वेश्चंस की बात करेंगे। हम न सिर्फ क्वेश्चन की बात करेंगे बल्कि उस क्वेश्चन के आसपास की जो थ्योरी है जहां से क्वेश्चंस अक्सर पुटअप होते हैं वो सारी बात करेंगे। तो मेरा जो टारगेट है यहाँ पे इन क्वेश्चंस के बहाने जो सेल बायोलॉजी का फर्स्ट चैप्टर आपका है उसे पूरा कवर करने का है, और बिल्कुल करेंगे, बिल्कुल करेंगे, 100% करेंगे। आओ एंजॉय करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1, गोल्जी सम्मिश्र प्रमुख भूमिका अदा करता है। The Golgi complex play a major role. तो गोल्जी बॉडी अपनी सेल में जो है उसका मेन रोल क्या है, उसका मेन फंक्शन क्या है, आओ देखते हैं। फर्स्ट ऑप्शन, ऊर्जा के स्थानांतरणकारी अंगक के रूप में, एज एनर्जी ट्रांसफरिंग ऑर्गेनेली। तो क्या गोल्जी बॉडी जो है वो एनर्जी का ट्रांसफर करता है? नहीं, ऐसी कोई लाइन एनसीईआरटी के अंदर नहीं है, ऐसा कुछ यहां पे हुआ नहीं करता। तो गोल्जी बॉडी जो है वो एनर्जी का ट्रांसफर नहीं करता। In post translation modification of protein and glycosidation of lipid, बिल्कुल सही बात है। जब प्रोटीन का फॉर्मेशन होता है तो प्रोटीन के फॉर्मेशन के बाद आप कह सकते हैं उस प्रोटीन को ग्लाइकोप्रोटीन के अंदर चेंज करना, यह फंक्शन किसका है? इस गोल्जी बॉडी का है। प्रोटीन से ग्लाइकोप्रोटीन का बनना, इट इज कॉल्ड ग्लाइकोसिलेशन। तो हम कह सकते हैं ग्लाइकोसिलेशन करता है ये। इसके अलावा ग्लाइकोसिडेशन भी करता है। ग्लाइकोसिडेशन का मतलब है जो प्रोटीन आती है, जो अपने पास में लिपिड होता है, उस लिपिड को चेंज करना ग्लाइकोलिपिड के अंदर, इसे आप लोग क्या कहोगे? ग्लाइकोसिलेशन। ठीक है, तो याद रखना ट्रांसलेशन के बाद जो मॉडिफिकेशन हुआ है, प्रोटीन को आपने ग्लाइकोप्रोटीन में चेंज किया है, it is called glycosylation. Lipid को आप चेंज करोगे ग्लाइकोलिपिड के अंदर, it is glycosidation, and both are function of Golgi body. In trapping the light and transforming it into chemical energy, sunlight को ट्रैप करना और उस सनलाइट में जो एनर्जी है उस एनर्जी को चेंज कर देना एटीपी के अंदर केमिकल एनर्जी के फॉर्म में, ये क्लोरोप्लास्ट करता है, न कि गोल्जी बॉडी करता है। आगे देखें, in digestion protein and carbohydrate, carbohydrate को और प्रोटीन को डाइजेस्ट करना, ये फंक्शन जो है लाइसोसोम का है, न कि गोल्जी बॉडी का है। तो बच्चों यहां पे करेक्ट आंसर जो है अपना कौन सा हो गया? सेकंड ऑप्शन हो गया।
गोल्जी बॉडी जिसकी डिस्कवरी की थी कैमिलियो गोल्जी ने। गोल्जी बॉडी जो है वो सिंगल मेम्ब्रेन से कवर होता है और गोल्जी बॉडी के तीन फंक्शन मेन होते हैं, याद रखना। गोल्जी बॉडी का पहला फंक्शन है ट्रांसफॉर्मेशन करना, प्रोटीन को ग्लाइकोप्रोटीन में, लिपिड को ग्लाइकोलिपिड में। गोल्जी बॉडी का दूसरा फंक्शन सिक्रेशन करना ट्रांसफेस के थ्रू। गोल्जी बॉडी का तीसरा फंक्शन पैकेजिंग करना, जो ग्लाइकोप्रोटीन ग्लाइकोलिपिड है उन्हें वेसिकल के फॉर्म में पैकेजिंग करना। यह फंक्शन किसका है? गोल्जी बॉडी का है। तो देखो बच्चों इसका करेक्ट आंसर कौन सा हो गया? सेकंड ऑप्शन हो गया। आओ देखते हैं क्वेश्चन नंबर टू। ये यहां पे है, सबसे प्रचुर अंतराकोशिकीय धनायन कौन सा है? The most abundant intracellular cation is. तो याद रखना, अगर आपको यह कहा जाए कि सेल के अंदर कौन सा कंटेंट सबसे ज्यादा है, तो हम कह सकते हैं calcium, hydrogen, potassium, sodium and calcium. यहां पे आ गया hydrogen ion, potassium ion, sodium ion और कैल्शियम आयन। तो बताओ यहां पे करेक्ट आंसर कौन सा होगा? सेकंड ऑप्शन होगा। याद रखना पोटेशियम आयन जो है वो सेल के अंदर सबसे ज्यादा मिलने वाला क्या है? आप कह सकते हैं मिनरल है, आप कह सकते हैं इस तरीके से एक कंडीशन बनती है। आगे देखें, हाँ, अब इसके बाद में CLC कर रही है एक बेहद इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट। याद रखना बैच अनाउंसमेंट 2023-24 के सेशन के लिए। ये टारगेट का कोर्स भी शुरू होगा, फाउंडेशन का कोर्स भी होगा, two in one course. Two in one का मतलब ये है, अगर कोई बालक ये सोच रहा है कि इलेवेंथ क्लास के अंदर मेहनत तो की थी पर हम उसे सेटिस्फाई नहीं है, जो करना चाहिए था वो कर नहीं पाए और जो नहीं करना चाहिए था वो कर लिया, तो अभी भी उसको सुधारने का आपके पास मौका है। यहाँ पे ट्वेल्थ क्लास में जब आप आओगे तो उस एक साल में आपको इलेवेंथ और ट्वेल्थ दोनों जो है एक ही साल में कवर करा दी जाएगी। इसको बोलते हैं टू इन वन कोर्स। ठीक है, ये आपके 6 अप्रैल 2023 से शुरू होगा। टू इन वन जो है वो 6 अप्रैल और 20 अप्रैल से स्टार्ट होगा। इसके अलावा आप कह सकते हैं कि एनडीए का जो बैच है वो भी अपने पास में स्टार्ट होगा। प्री फाउंडेशन जो है उसका बैच भी स्टार्ट होगा, जिसमें आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं और अपने भविष्य को उज्जवल बना सकते हैं। CLC सेंटर बच्चों, CLC जो है इसके देखो सेंटर कहां कहां पे है। क्लासरूम, अगर आपको क्लास लेनी है CLC के अंदर तो SIKAR में इसका हेड ऑफिस है, कर्मस्थली, पंडित हरिनाथ चतुर्वेदी मार्ग, पिपराली रोड, SIKAR. इसके अलावा अलवर में अपना सेंटर यहाँ पर है जहां पे आप क्लासरूम ले सकते हो। जयपुर में है प्रेरणा स्थली और जयपुर में एक और है विजय स्थली। ठीक है, एक गोपालपुरा बाईपास पर है और एक आप कैसे सोडाला के अंदर है। इसके अलावा टेस्ट जो है वो भी अपने यहाँ पे चलते हैं। देखो यहाँ तो टेस्ट चलते ही चलते हैं, यहाँ तो क्लासरूम भी है और यहाँ पे टेस्ट भी लगते हैं। यहाँ पर सिर्फ टेस्ट टेस्ट लगते हैं कोटा, बीकानेर, जोधपुर, दिल्ली और हिसार। ठीक है, तो आप यहाँ पे क्लासरूम ज्वाइन कर सकते हो, आप यहाँ पे टेस्ट सेंटर भी ज्वाइन कर सकते हो। ठीक है, आओ आगे चलते हैं। इसके बाद में ये DIAMOND TEST SERIES जो हमारा शुरू होने वाला है 2023 के प्लेयर के लिए, यहाँ पर देखिए आपके सामने पार्ट टेस्ट कराए जाएंगे, ठीक है। अपने पास में छह पार्ट टेस्ट है और साथ यहाँ पर दंगल है। इसके अलावा A I O T first, A I O T second, all India open test series यहाँ पर है और फुल्ली आप कह सकते हो NEET Best यहाँ पर, जिसका आप यहाँ पे स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, ठीक है। आओ आगे चलते हैं। उसके बाद next question number three, which of the following organelle in figure correctly match with its function. ये क्वेश्चन देखो बच्चों 2013 में आया था। तो देखो आपके सामने एनसीईआरटी का ये स्कैन किया हुआ डायग्राम था जो कि आपके एग्जाम में हु बहु आ गया और हु बहु आएगा, ठीक है। जैसे यहाँ पे आपको बताना है इसमें कि, कि कौन सा ऑर्गेनेली है। तो पहली बात तो क्या ये, क्या ये गोल्जी अपरेटस है? ना मुन्ना ना। क्या ये रफ ईआर है? Yes. Rough ER yes. Golgi apparatus ना। तो रफ ईआर जो है प्रोटीन का सिंथेसिस करती है या फॉर्मेशन ऑफ ग्लाइकोप्रोटीन करती है? याद रखना बच्चों, मैंने बताया था आपको ग्लाइकोप्रोटीन का फॉर्मेशन ईआर नहीं करती है बल्कि गोल्जी बॉडी करता है। तुम कह सकते हैं कि साहब यहां पर ये आरईआर है और आरईआर का फंक्शन क्या है? प्रोटीन का सिंथेसिस करना। तो आंसर बताओ यहां पे कौन सा हो गया? दूसरा, सेकंड यहां पे आप कह सकते हैं इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट आगे देखें, खुरदरी एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है, प्रोटीन का संश्लेषण करेगी। इसके बाद बच्चों नंबर यहां पे है फोर, वसा के बारे में एक बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन आपके लिए है। A major site for synthesis of lipid is, lipid के संश्लेषण का प्रमुख स्थल क्या है? सिम्प्लास्ट। बच्चों सिम्प्लास्ट यहां पर कोई साइट का नाम नहीं है, सिम्प्लास्ट यहां पर एक रास्ते का नाम है, एक मार्ग का नाम है, एक पाथवे का नाम है, ये नहीं होगा। न्यूक्लियोप्लाज्म, न्यूक्लियोप्लाज्म में लिपिड का फॉर्मेशन नहीं होगा। अरे भाई सीधी सी बात यह है, लिपिड का फॉर्मेशन करना है तो तीन अक्षर, थ्री लेटर्स आपके दिमाग में आने चाहिए, S E R, smooth endoplasmic reticulum, चिकनी अंतःप्रद्रव्यी जालिका। ये जो हुआ करती है ये बच्चों जो लिपिड बनाती है, क्या लिपिड बनाती है? तो याद रखना एस ई आर किसका फॉर्मेशन करेगा? लिपिड का फॉर्मेशन करेगा। आर ई आर लिपिड का फॉर्मेशन नहीं करेगा, आर ई आर तो प्रोटीन का फॉर्मेशन करेगा। तो आंसर यहां पे आपका कौन सा हो गया? S E R. Next इसके बाद क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं। जीवाणुओं में सूत्र कणिका का कार्य कौन निभाता है? Which structure perform the function of mitochondria in bacteria? Nucleoid. Nucleoid का मतलब क्या होता है? याद रखना बैक्टीरिया जो होता है बच्चों, बैक्टीरिया के साथ जो हुआ ऐसा भगवान किसी के साथ ना करे। बैक्टीरिया में न्यूक्लियस जो है वो प्रिमिटिव टाइप का है, लेस डेवलप्ड न्यूक्लियस है, जिसका दूसरा नाम क्या है? न्यूक्लियोइड, जिसका तीसरा नाम क्या है? जीनोफोर, जिसका चौथा नाम क्या है? प्रोक्रोमोसोम। ठीक है, ये सब क्या है? ये सब आप कह सकते हैं लेस डेवलप्ड न्यूक्लियस है। ठीक है, और ये माइटोकॉन्ड्रिया की तरह बिल्कुल नहीं है। Mitochondria is responsible for energy formation. ठीक है, राइबोसोम, राइबोसोम एनर्जी का फॉर्मेशन नहीं करता, ये तो आप कह सकते हैं प्रोटीन का फॉर्मेशन करता है। सेल वॉल, सेल वॉल कोई एनर्जी का फॉर्मेशन नहीं करेगा। मीजोसोम बिल्कुल करेक्ट आंसर इसका है। याद रखना प्रोकैरियोटिक सेल जो हुआ करती है, उस प्रोकैरियोटिक सेल की बात अगर आप यहां पे करेंगे तो इस प्रोकैरियोटिक सेल में ये हुआ करती है सेल मेम्ब्रेन, और सेल मेम्ब्रेन में देखो यहां पर क्या देख रहे हो, इनफोल्डिंग। सेल मेम्ब्रेन की जो इनफोल्डिंग है इसी का नाम क्या है, मेसोसोम। और मेसोसोम किसकी तरह काम करती है, माइटोकॉन्ड्रिया की तरह काम करती है, क्योंकि माइटोकॉन्ड्रिया एनर्जी का फॉर्मेशन करता है। माइटोकॉन्ड्रिया क्यों एनर्जी का फॉर्मेशन करता है? ये पेन, इस पेन को मैं कहता हूं एनर्जी का फॉर्मेशन कर भाई, ये तो एनर्जी का फॉर्मेशन नहीं कर रहा। अरे पेन एनर्जी का फॉर्मेशन करो, ये तो कर ही नहीं रहा। तो अगर ये एनर्जी का फॉर्मेशन नहीं कर रहा तो माइटोकॉन्ड्रिया जो है वो माइटोकॉन्ड्रिया ससुरा क्यों एनर्जी का फॉर्मेशन कर रहा है? क्योंकि माइटोकॉन्ड्रिया में रेस्पिरेटरी एंजाइम है, इसलिए रेस्पिरेशन होगा। रेस्पिरेशन है जहां, एनर्जी है वहां। उसी तरीके से रेस्पिरेटरी एंजाइम प्रोकैरियोटिक सेल में कहां पर होते हैं? मेसोसोम में है। तो वही बात, मेसोसोम में क्या है? Respiratory enzyme. तो बताओ मेसोसोम जो है वो क्या करेगा? आप कह सकते हैं एनर्जी प्रोड्यूस करेगा। तो आंसर यहां पे हो गया फोर्थ ऑप्शन। इसके बाद नेक्स्ट आनंद लेते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स। एक ठोस रैखिक साइटोपंजर जिसका व्यास 6 नैनोमीटर है और जो एकल प्रकार के एकलक से बना है, किस नाम से जाना जाता है? The solid linear cytoskeleton element having a diameter of 6 nanometer and made up of a single type of monomer are known as। देखो ये यहां पे आपके सामने क्या इसकी प्रॉपर्टी है, और ये जो प्रॉपर्टी है ये बताओ प्रॉपर्टी किसके बारे में है? आप कह सकते हैं माइक्रोफिलामेंट्स के बारे में है। माइक्रोफिलामेंट जो है वो कैसा होता है? सॉलिड होता है, ठीक है, और उसका डायमीटर कितना होता है? सिक्स नैनोमीटर है। और याद रखना एक बात, माइक्रोट्यूबुल किससे बनता है? ट्यूबुलिन प्रोटीन से। माइक्रोफिलामेंट किससे बनता है? आप कह सकते हैं माइक्रोफिलामेंट किससे बनता है? एक्टिन प्रोटीन से बनता है। इंटरमीडिएटरी फिलामेंट किससे बनते हैं? केराटिन प्रोटीन वगैरह से बनते हैं, ठीक है। लेमिन से यहाँ पे कुछ है नहीं, तो आप कह सकते हैं इसका करेक्ट आंसर कौन सा हो गया? सेकंड ऑप्शन हो गया। आगे देखिए इसके बाद सात, the osmotic expansion of a cell kept in water is chiefly regulated by। जल में रखी एक कोशिका का परासरणीय फैलाव मुख्यतः किसके द्वारा नियंत्रित होता है? तो आप देख सकते हैं इसमें, बिल्कुल देखेंगे भाई, देखेंगे क्यों नहीं। देखें आपके पास में क्या है, एक पानी है, ये पानी का कोई पात्र है, और पानी के पात्र में क्या रख दिया आपने? कोशिका रख दी। अब हुआ यह है कि इस कोशिका का परासरणीय फैलाव इसका ऑस्मोटिक एक्सपेंशन, ये जो सेल है वाटर अगर इस सेल के अंदर जाएगा, ठीक है, या वाटर सेल से बाहर आएगा, वाटर पर जो कुछ भी होगा वो सब किस पे डिपेंड करेगा, वो सब डिपेंड करेगा सोल्यूट के ऊपर, वो सब डिपेंड करेगा विलय के ऊपर। और सोल्यूट बताओ किसमें पाए जाते हैं, सबसे ज्यादा सोल्यूट बताओ कहां पाए जाते हैं, रसधानी में। मतलब आप क्या कह सकते हो, वैक्यूल में पाए जाते हैं। तो कहने का मतलब यह है कि वैक्यूल जो है वो इस वैक्यूल क्या करेगी, वैक्यूल में क्या होते हैं, आप कह सकते हैं वैक्यूल में सोल्यूट होते हैं, और सोल्यूट जो है वो आप क्या कह सकते हैं, ऑस्मोटिक प्रेशर को मेंटेन करता है। याद रखना osmotic pressure proportional to solute. अगर सोल्यूट ज्यादा है तो बताओ ऑस्मोटिक प्रेशर भी क्या होगा, ज्यादा। तो हम कह सकते हैं कि वैक्यूल के अंदर सोल्यूट होते हैं और वैक्यूल में मिलने वाले ये सोल्यूट इसके ऑस्मोटिक कंसंट्रेशन को मेंटेन करते हैं। तो आंसर यहां पे हो गया दूसरा। आगे बात करते हैं इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट, निम्नलिखित को सम्मिलित करो और सही उत्तर का चयन करो। बिल्कुल उत्तर तो बच्चों अपने को सही ही चयन करना है, करना भी चाहिए। इधर है तारा के अंदर मतलब सेंट्रियोल, देखिए सेंट्रियोल है, क्लोरोफिल है, क्रिस्टी है और राइबोजाइम है। पहला यहां पे है इनफोल्डिंग इन माइटोकॉन्ड्रिया। माइटोकॉन्ड्रिया में जो इनफोल्डिंग है, माइटोकॉन्ड्रिया में दो मेम्ब्रेन हुआ करती है, बच्चे और मेम्ब्रेन दो ही अच्छे। तो अपन यहां पर कह सकते हैं कि माइटोकॉन्ड्रिया में कितनी मेम्ब्रेन हुआ करती है, माइटोकॉन्ड्रिया में मेम्ब्रेन कितनी होती है, दो होती है। उसमें से जो इनर मेम्ब्रेन जो होती है उसमें क्या होती है, इनफोल्डिंग, और इनर मेम्ब्रेन की जो इनफोल्डिंग है आप कह सकते हैं उस इनफोल्डिंग को आप लोग क्या कहेंगे, आप लोग उसे क्रिस्टी कहेंगे। इसके अलावा थाइलेकोइड, बताओ थाइलेकोइड किसके अंदर होते हैं, तो आप कह सकते हैं कि थाइलेकोइड जो हुआ करता है, ये थाइलेकोइड किसमें होता है, थाइलेकोइड आपको मिलेगा, हाँ बिल्कुल क्लोरोफिल के साथ मैचिंग करेगा। क्योंकि क्यों करेगा क्लोरोफिल के साथ मैचिंग ये, क्योंकि जो क्लोरोफिल होता है वो क्लोरोफिल कहां पर होता है, थाइलेकोइड की मेम्ब्रेन में हुआ करता है। आगे बात करें इसके बाद में न्यूक्लिक एसिड। न्यूक्लिक एसिड का मतलब बच्चों होता है डीएनए आरएनए, और डीएनए आरएनए जो है वो आपको कहां मिलेगा, वो आप कह सकते हैं एक तो यहाँ पे है राइबोजाइम, एक आपके सामने है सेंट्रियोल। तो राइबोजाइम जो है ये बनता है twenty three S R R N A से। याद रखना प्रोटीन जो है अगर उसकी बात करें तो प्रोटीन एंजाइम बनाते हैं। ऑलमोस्ट एंजाइम किससे बनते हैं, प्रोटीन से बनते हैं भैया। पर याद रखना राइबोजाइम ऐसा एंजाइम है जो एंजाइम होने के बावजूद भी प्रोटीन से नहीं बनता, बल्कि किससे बनता है, आप कह सकते हैं राइबोजाइम किससे बनता है, twenty three S R R N A से बनता है। और आरआरएनए क्या होता है, एक टाइप का न्यूक्लिक एसिड हुआ करता है। इसकी मैचिंग यहां से कर दी अपन ने।
इसके बाद में है basal body of cilia and flagella. तो बिल्कुल सीलिया फ्लैजिला की जो बेसल बॉडी हुआ करती है, याद रखना वो सेंट्रियोल से बनती है। यही रीजन है कि सेंट्रियोल कैसा होता है, नाइन प्लस जीरो, और सीलिया फ्लैजिला की बेसल बॉडी भी कैसी होती है, नाइन प्लस जीरो। याद रखना दोनों में नाइन क्या होती है, पेरिफेरल ट्रिपलेट, और बिल्कुल बीच में कोई माइक्रोट्यूबुल नहीं होगा। नाइन प्लस जीरो है भैया, बीच में जीरो मतलब यहाँ पे आप कह सकते हैं कोई माइक्रोट्यूबुल नहीं हुआ करती। तो आंसर यहाँ पे आप मैच कर लो, कोई दिक्कत नहीं है। ए का यहाँ पे आ गया फोर, ठीक है, बी का आ गया टू, ठीक है, सी का आ गया वन, डी का यहाँ पे क्या आ गया राइबोजाइम का थ्री। करेक्ट आंसर बच्चों यहाँ पे कौन सा है, फर्स्ट ऑप्शन है, ठीक है। आगे देखते हैं इसके बाद। देखो मैं आपको सिर्फ क्वेश्चन नहीं बता रहा, मेरी पूरी पूरी कोशिश है कि जो पूरा टॉपिक है ना वो आप कवर कर लो, क्योंकि सेल बायोलॉजी के एग्जाम में छह से आठ क्वेश्चन आते हैं, जिसमें से सेल बायो फर्स्ट के लगभग चार पांच क्वेश्चन आपको एग्जाम में दिखने लग जाएंगे। गतिमान जीवाणु किसके द्वारा गति करता है? The motile bacteria are able to move by. याद रखना अगर कोई बैक्टीरिया है वो मोटाइल है, वो मूवमेंट कर रहा है, तो याद रखना फिम्ब्री, फिम्ब्री का फंक्शन क्या है, मूवमेंट करना नहीं होगा। फिम्ब्री का फंक्शन क्या है, अटैचमेंट करना होता है, किसी के साथ में चिपकना होता है। जैसे मान लो कोई बैक्टीरिया है, बैक्टीरिया क्या सोच रहा है, आओ पानी के साथ बहे, बैक्टीरिया पानी के अंदर बह रहा है, बैक्टीरिया बोल रहा है ब्लू है पानी पानी। अब उस बैक्टीरिया को क्या लगा कि बस इतना बहुत है, आओ इस पत्थर के साथ में, इस स्टोन के साथ चिपक जाते हैं। तो वो बैक्टीरिया चिपकने के लिए कहीं पर भी, अगर बैक्टीरिया को किसी भी सरफेस पे चिपकना है तो वो किसका यूज करेगा, वो यूज करेगा फिम्ब्री का। फ्लैजिला जो है बिल्कुल इसका फंक्शन क्या है, इसका फंक्शन यहाँ पे है मूवमेंट करना। सीलिया जो है आप कह सकते हैं इसका फंक्शन भी क्या है, मूवमेंट करना। पर सीलिया यूकैरियोटिक सेल में होता है, सीलिया कभी प्रोकैरियोटिक सेल में मतलब बैक्टीरिया में नहीं होता। पिली जो है इसका फंक्शन होता है सेक्सुअल रिकॉम्बिनेशन करना, इसका फंक्शन जो है वो कॉन्जुगेशन करना होता है। तो इसका करेक्ट आंसर कौन सा हो गया, ऑप्शन नंबर टू हो गया, ठीक है। आगे देखिए इसके बाद में, उसके बाद में होशियार बच्चों अपन आगे बात करें, इसमें आता है क्वेश्चन नंबर टेन, दस, दस का दम। पौधों की द्वितीय कोशिका भित्ति में क्या होने पर यह प्राथमिक कोशिका भित्ति से भिन्न होती है? Secondary cell wall in plants differ from primary cell wall in having. ऐसा क्या है सेकेंडरी सेल वॉल में जो प्राइमरी सेल वॉल में नहीं है? देखते हैं। सेल्यूलोज दोनों में होता है, हेमिसेल्यूलोज अरे भैया दोनों में होता है, पेक्टिन जो है आप कह सकते हैं मेनली किसमें होता है, मिडिल लेमिला में होता है। लिग्निन जो आप देखते हो ये किसके अंदर हुआ करता है, ये होता है सेकेंडरी सेल वॉल के अंदर। तो आप कह सकते हैं कि सेकेंडरी सेल वॉल जो है उसमें लिग्निन है जो किसके अंदर नहीं है, प्राइमरी सेल वॉल के अंदर नहीं है। सारा खेल ही यहां पर किसका है, लिग्निन का है।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 11, निम्न में से कौन सा एक कवक कोशिका भित्ति में उपस्थित नहीं होगा? One of the following is not present in fungal cell. Plasma membrane. Plasma membrane में याद रखना, दुनिया में और कुछ हो या ना हो, दो चीजें जरूर होगी, एक तो वो और एक वो, ऊपर वाला जरूर होता है। और याद रखना दुनिया के हर एक ऑर्गेनिज्म के अंदर सेल मेम्ब्रेन होती है, ऐसी कोई सेल नहीं होती है, ऐसी कोई लिविंग सेल नहीं होगी जिसके अंदर सेल मेम्ब्रेन नहीं हो। तो सेल मेम्ब्रेन तो होना ही चाहिए और सेल मेम्ब्रेन तो बच्चों होगा ही होगा। तो याद रखना सेल मेम्ब्रेन या मैं कहूं प्लाज्मा मेम्ब्रेन, ये फंगल सेल क्या, ये तो अंकल सेल के अंदर भी होगी, हर जगह होगी ये तो। सेल वॉल, सेल वॉल जो है आप कह सकते हैं ये फंजाई के अंदर प्रेजेंट होता है, पर पूछा क्या आपको, नॉट प्रेजेंट इन फंजाई। तो सेल वॉल आप कह सकते हो फंजाई में है, काइटिन से बनता है। न्यूक्लियर मेम्ब्रेन यूकैरियोटिक सेल में है, फंजाई भी क्या होता है यूकैरियोटिक, तो इसमें होगा। थाइलेकोइड जो है ना मुन्ना ना, थाइलेकोइड जो हुआ करता है आप कह सकते हैं ये तो फूड के फॉर्मेशन के लिए रेस्पॉन्सिबल है, और फंजाई जो है वो फूड का फॉर्मेशन नहीं कर सकता, फंजाई नॉन फोटोसिंथेटिक होता है। अरे भैया अगर वो नॉन फोटोसिंथेटिक है तो क्या थाइलेकोइड यहाँ पे टिंड से ले रहा है? नहीं, यहाँ पे कोई थाइलेकोइड नहीं होगा। तो आंसर यहाँ बताओ कौन सा हो गया, फोर्थ ऑप्शन हो गया। तो इलेवन नंबर क्वेश्चन का आंसर यहाँ पे क्या हो गया, फोर। आगे देखिए इसके बाद question number twelve, Which one of the following is a semi autonomous organelle? यहां पूछा है आपको अर्ध स्वायत्तशासी के बारे में, सेमी ऑटोनोमस के बारे में पूछा है। एक तो होता है ऑटोनोमस, वो जो प्रोटीन का फॉर्मेशन खुद कर पाए। एक होता है सेमी ऑटोनोमस, जो प्रोटीन का फॉर्मेशन कुछ प्रोटीन वो खुद बना लेता है और बाकी की प्रोटीन के लिए वो डिपेंडेंट रहता है न्यूक्लियस के ऊपर, उसको बोलते हैं सेमी ऑटोनोमस ऑर्गेनली। तो ऐसा कोशिकांग, ऐसा ऑर्गेनली जो खुद प्रोटीन बना सकता है लेकिन <coughs> सारी की सारी प्रोटीन खुद नहीं बना सकता, खुद बनाएगा कुछ, बाकी कुछ कहां से आएगा, न्यूक्लियस से आएगा। तो आंसर यहां पे कौन सा हो गया, आप कह सकते हैं माइटोकॉन्ड्रिया। याद रखना बच्चों, एक तो माइटोकॉन्ड्रिया, इसके अलावा क्लोरोप्लास्ट। माइटोकॉन्ड्रिया एंड क्लोरोप्लास्ट ये ऐसे ऑर्गेनली है जो सेमी ऑटोनोमस होते हैं। इनमें भगवान का दिया हुआ सब कुछ है, भगवान का दिया हुआ डीएनए है, भगवान का दिया हुआ आरएनए है, भगवान का दिया हुआ एंजाइम है, भगवान का दिया हुआ राइबोसोम है। तो ये प्रोटीन बना सकते हैं पर सारी प्रोटीन खुद नहीं बना सकते। इसीलिए क्वेश्चन यहाँ पे आता है, ऐसे भी क्वेश्चन आता है कि अगर मैं माइटोकॉन्ड्रिया को सेल के बाहर निकाल दूं ठीक है, और किसी टकले की टाट पे रख दूं, अगर मैं उस माइटोकॉन्ड्रिया को निकाल के कहीं पे रख देता हूं तो क्या माइटोकॉन्ड्रिया एग्जिस्ट कर पाएगा? नहीं कर पाएगा, क्योंकि सेल से छोटा nothing, anything less than a complete structure of cell, cell की कंप्लीट स्ट्रक्चर से लेस ऐसा कोई नहीं हो सकता। ऐसा माइटोकॉन्ड्रिया भी नहीं है, ऐसा न्यूक्लियस भी नहीं है, ऐसा राइबोसोम भी नहीं है जो बिना सेल के एग्जिस्ट करे। तो एग्जिस्टेंस के लिए बताओ सबसे कम आपके पास क्या तो होना ही चाहिए, सेल तो होनी चाहिए। तो याद रखना यहाँ पे सेमी ऑटोनोमस कौन है, एक तो माइटोकॉन्ड्रिया होता है, एक क्लोरोप्लास्ट होता है, ये दो यहाँ पे सेमी ऑटोनोमस है, नहीं कि यहाँ पर ये तीनों हुआ करते हैं। तो आंसर यहाँ पे हो गया फर्स्ट ऑप्शन। एक है चिकनी अंतः परद्रव्यी जालिका किसके संश्लेषण का मुख्य स्थल है? Smooth endoplasmic reticulum is a major site of synthesis of, वही बात, आरईआर किसका फॉर्मेशन करेगा? प्रोटीन का। एसईआर किसका फॉर्मेशन करेगा? लिपिड का। तो यहां पे कौन सा हो गया? लिपिड हो गया। पहले बात अपनी हो चुकी थी इसकी। क्वेश्चन नंबर 14 की बात करें, गोल्जी इकाई की एक महत्वपूर्ण भूमिका किसके बनने में होती है? An important role of Golgi body in formation of, तो बताओ गोल्जी बॉडी किसका फॉर्मेशन करेगा? Starch, chlorophyll, rRNA, tRNA, ribosome, glycoprotein, बिल्कुल बात हुई थी अपनी। याद रखना गोल्जी बॉडी क्या करेगा? गोल्जी बॉडी जो है वो ट्रांसफॉर्मेशन करता है, प्रोटीन को चेंज किसमें करेगा? ग्लाइकोप्रोटीन में, और लिपिड को चेंज किसमें करेगा? ग्लाइकोलिपिड में। आंसर यहाँ पे कौन सा हो गया? फोर्थ ऑप्शन हो गया। 15, nuclear envelope is a derivative of, केंद्रीय आवरण व्युत्पन्न होता है। याद रखना जब बच्चा छोटा होता है तो बाप उस बेटे की हेल्प करता है, बाप उस बेटे की रक्षा करता है, पर जब बाप बूढ़ा हो जाता है, बेटा बड़ा हो जाता है, तो बेटा जो है उस बाप की हेल्प करता है। कर भला हो भला। उसी तरीके से आप कह सकते हैं कि ये जो न्यूक्लियर एनवेलप होता है ना, ये न्यूक्लियर एनवेलप किसका फॉर्मेशन करता है? रफ ईआर का। लेकिन टीलोफेज के अंदर पहले क्या आती है? रफ ईआर, और उसके बाद आप कह सकते हो कि उससे फॉर्मेशन किसका होता है? न्यूक्लियर एनवेलप का होता है। दोनों साइड यहां पर उसे चलती है। तो हम कह सकते हैं कि जो न्यूक्लियर एनवेलप है बताओ किससे बनता है? आरईआर से बनता है। याद करो इस तरीके से होता है न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, और न्यूक्लियर मेम्ब्रेन जो हुआ करती है इस तरीके से किसका फॉर्मेशन करती है? आरईआर का फॉर्मेशन करती है। राइबोसोम जो है वो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन के ऊपर भी होता है, और राइबोसोम आप क्या कह सकते हो? आरईआर के ऊपर भी हुआ करता है। ये लो, तो बताओ न्यूक्लियर एनवेलप जो वो किसे डेरिवेटिव करती है? आउटर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन किसका फॉर्मेशन करती है? आरईआर का फॉर्मेशन करेगी। आगे देखें, Next question number 16, the structures that are formed by stacking of organized flattened membranous sacs in the chloroplast are. हरित लवक में चपटे झिल्ली नुमा कोषों के व्यवस्थित चट्टों को क्या कहा जाता है? अरे भैया क्लोरोप्लास्ट है, क्लोरोप्लास्ट में याद करो कोइन लाइक स्ट्रक्चर का नाम क्या था? थाइलेकोइड। और थाइलेकोइड की जो स्टैक्स होती है, थाइलेकोइड का जो झुंड होता है, जो उसकी डेरी होती है, जो उसका स्टैक्स होता है, चट्टे होते हैं, उसे आप लोग क्या कहोगे? उसे आप लोग कहोगे ग्रेना। ठीक है, इस तरीके से क्या था? थाइलेकोइड था। And the group of thylakoid, उसे आप लोग बताओ क्या कहोगे? इस पूरी स्ट्रक्चर का नाम क्या होता है? ग्रेना होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 17 की बात करें, DNA is not present in, DNA किसमें नहीं होता? सूत्रकणिका, माइटोकॉन्ड्रिया, बिल्कुल माइटोकॉन्ड्रिया में डीएनए होता है भैया, क्लोरोप्लास्ट में डीएनए है, न्यूक्लियस में डीएनए है, राइबोसोम के अंदर आप कह सकते हैं डीएनए नहीं होता, बल्कि कौन होता है? डीएनए का चचेरा भाई आरएनए होता है। तो अगर आप ये कहते हैं कि राइबोसोम में डीएनए है तो गलत है, राइबोसोम में आरएनए है, या ऐसे कह दो कि राइबोसोम के अंदर न्यूक्लिक एसिड है, कौन सा न्यूक्लिक एसिड है? आरएनए। तो आंसर यहां पे हो गया थर्ड ऑप्शन, ये बात यहां पे। आओ आगे देखें नेक्स्ट, इसके बाद क्वेश्चन नंबर 18, निम्नलिखित युग्मों में से सही सुमेलन को चुनिए। Select the correct matching in the following pairs. Okay, rough ER oxidation of fatty acid, बिल्कुल नहीं भैया। Smooth ER oxidation of phospholipid, smooth ER, देखो बार बार एग्जाम में वही क्वेश्चन आ रहा है। आरईआर का फंक्शन क्या है? प्रोटीन का फॉर्मेशन करना। एसईआर का फंक्शन क्या है? लिपिड का फॉर्मेशन करना। तो आंसर यहां पे थर्ड ऑप्शन है। इसके बाद आगे देखिए अपने question number 19, cytochromes are found in. तो याद करो साइटोक्रोम किसमें होते हैं? आप लोगों ने पढ़ा होगा रेस्पिरेशन। रेस्पिरेशन जो है वो कहां पे होता है? सेल के अंदर होगा। रेस्पिरेशन में क्या होता है? ईटीएस। ईटीएस कहां पे होगा? थाइलेकोइड की इनर मेम्ब्रेन में होगा। और थाइलेकोइड की जो इनर मेम्ब्रेन है उस इनर मेम्ब्रेन में क्या होते हैं? साइटोक्रोम। और वो साइटोक्रोम ही किसके लिए रिस्पॉन्सिबल है? ईटीएस के लिए। तो साइटोक्रोम्स आर प्रेजेंट इन, आप कह सकते हैं क्रिस्टी ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया। क्रिस्टी किस, क्रिस्टी का मतलब यहां पर किससे है? इनर मेम्ब्रेन से है। और जो माइटोकॉन्ड्रिया की इनर मेम्ब्रेन होती है उसी के अंदर आप लोग क्या कह सकते हो? साइटोक्रोम्स होते हैं। तो आंसर यहां पे कौन सा हो गया? फोर्थ ऑप्शन हो गया। आगे देखें, नेक्स्ट आगे चर्चा करते हैं इसके बाद में, which one of the following is not an inclusion body found in prokaryotes. Prokaryotes के अंदर आप कह सकते हैं निम्न में से कौन सा एक अंतस्थ पिंड नहीं पाया जाता? Polysome, phosphate granule inclusion body है, साइनोफाइसिन ग्रेन्यूल इंक्लूजन बॉडी है, ग्लाइकोजन ग्रेन्यूल इंक्लूजन बॉडी है। इन तीनों के अलावा याद रखना बच्चों, प्रोकैरियोटिक सेल में क्या होती है? Gas vacuole. Gas vacuole भी किसका पार्ट है? इंक्लूजन बॉडी का पार्ट है। लेकिन पॉलीसोम जो है आप कह सकते हैं इंक्लूजन बॉडी का पार्ट नहीं है। इंक्लूजन बॉडी का मतलब होता है स्टोरेज सबस्टांस, ठीक है। तो आप कह सकते हैं यहाँ पे स्टोरेज सबस्टांस कौन है? फॉस्फेट है, साइनोफाइसिन है, ग्लाइकोजन है, और गैस वैक्यूल में जो गैस है वो भी स्टोर रहती है। तो आप कह सकते हैं कि इसका आंसर क्या हो गया? ट्वेंटी में फर्स्ट आंसर हो गया। आगे देखिए ट्वेंटी वन, वे गुणसूत्र जिनमें गुणसूत्र बिंदु एक सिरे के समीप होता है उन्हें क्या कहा जाता है? जैसे मान लो इस तरीके से आपके पास में कोई डायग्राम हो गया गुणसूत्र का, क्रोमोसोम का। The chromosome in which centromere is situated close to one end. देखो अगर मान लो क्रोमोसोम के बीच में होता तो metacentric, slightly away from centre sub metacentric, tip part पे है telocentric, slightly away from tip acrocentric. तो आंसर यहाँ पे कौन सा हो गया? एक्रोसेंट्रिक हो गया। देखो इसमें एक आर्म तो कैसी होगी? छोटी, दूसरी बताओ यहाँ पर क्या होगी? बड़ी। तो आंसर यहाँ पे कौन सा ट्वेंटी वन में थर्ड ऑप्शन यहाँ पर है। ट्वेंटी टू की बात करें, Cell wall is absent in, cell wall किसमें नहीं होती? तो याद रखना माइकोप्लाज्मा में सेल वॉल क्या होती है? आप कह सकते हैं अब्सेंट होती है। नोस्टोक में सेल वॉल है, फिनेरिया में सेल वॉल है, एस्पेरजिलस में सेल वॉल है, पर माइकोप्लाज्मा जो है इसमें सेल वॉल नहीं है। याद रखना बच्चों, प्रोकैरियोट्स जो होते हैं उन प्रोकैरियोट्स के अंदर सेल वॉल होती है, बस इसका एक्सेप्शन जो है, एक्सेप्ट बताओ यहां पे कौन है? माइकोप्लाज्मा है। तो प्रोकैरियोटिक सेल में यूजली मेनली सेल वॉल होती है, बस माइकोप्लाज्मा ऐसा प्रोकैरियोटिक है जिसमें क्या नहीं होती, सेल वॉल नहीं हुआ करती। आगे देखें नेक्स्ट यहां पे है क्वेश्चन नंबर इसके बाद में 23, ये यहाँ पे है match the column and identify the correct option. देखते हैं थाइलेकोइड यहाँ दे रखा है, क्रिस्टी है, सिस्टनी है, क्रोमेटिन है।
Disc shape sacs in the Golgi apparatus. Golgi apparatus में याद करो इस तरीके से जो डिस्क लाइक स्ट्रक्चर हुआ करती है उसे बच्चों आप लोग क्या कहते हैं, सिस्टर्नी कहते हैं उसको। तो इसका यहाँ पे क्या हो गया, सिस्टर्नी हो गया। कंडेंस स्ट्रक्चर ऑफ डीएनए, अगर बच्चों डीएनए कंडेंस हो गया तो आप उसे क्या बोलते हो, क्रोमेटिन फाइबर कहते हैं। Flat membranous sacs in stroma, stroma कौन सी मां, स्ट्रोमा। तो स्ट्रोमा के अंदर आप कह सकते हैं कि जो फ्लैटन स्ट्रक्चर है उसे आप लोग क्या कहोगे, कोइन लाइक स्ट्रक्चर, थाइलेकोइड है। Infolding in mitochondria is called cristae. तो आंसर यहाँ पे आप मैच कर लो, ए में थ्री, बी में फोर, ए में थ्री, बी में फोर, सी में वन और डी में टू, सी में वन और डी में टू। आंसर यहाँ पे कौन सा हो गया, फोर्थ ऑप्शन हो गया। अरे भैया, इसके बाद question number 24, a protoplast is a cell, जीव द्रव्य एक कोशिका है, undergoing division without cell wall. याद रखना ऐसी प्लांट सेल जिसमें सेल वॉल नहीं है, plant cell without cell wall is called protoplast. ध्यान रखना इस बात को। आंसर यहां पर है सेकंड ऑप्शन। 25, which of the following structure is not found in prokaryotic cell. निम्न में से कौन सी संरचना प्राक केंद्र की कोशिका में नहीं पाई जाती? तो याद रखना मीजोसोम मध्यकाय प्रोकैरियोटिक सेल में होता है। भाई प्लाज्मा मेम्ब्रेन, वही बात, प्लाज्मा मेम्ब्रेन हर लिविंग सेल में है। न्यूक्लियर एनवेलप, हाँ न्यूक्लियर एनवेलप जो है वो किसमें होता है, यूकैरियोटिक सेल में होता है, प्रोकैरियोटिक सेल के अंदर ये नहीं होता। राइबोसोम तो बच्चों कैसा होता है, यूनिवर्सल है। राइबोसोम तो आप कह सकते हैं हर जगह मिलेगा आपको। राइबोसोम तो कहां मिलेगा आपको, हर जगह मिलेगा। आंसर 25 में थर्ड। फिर यहां पे आपके सामने आता है 26, the structure that help some bacteria to attach the rocks. Yes, अभी मैंने बताया था आपको, अगर कहीं पर चिपकना है और चिपकाना है, मतलब बैक्टीरिया को अगर कहीं पर चिपकना होता है तो बताओ किसकी हेल्प से चिपकेगा वो, वहां पे फिम्ब्री की हेल्प से चिपकेगा। तो आंसर यहाँ पे कौन सा हो गया, फिम्ब्री हो गया। होल्ड फास्ट जो है वो आप कह सकते हैं बैक्टीरिया में नहीं हुआ करता। मीजोसोम जो है ये रेस्पॉन्सिबल फॉर रेस्पिरेशन है, रेस्पॉन्सिबल फॉर एनर्जी प्रोडक्शन है। और राइजोइड जो है ये भी एक बैक्टीरिया में नहीं होता, ये तो किसमें होता है, ब्रायोफाइटा में। होल्ड फास्ट किसमें होता है, फ्यूकस वगैरह ब्राउन एल्गी में होता है। Next 27, in photosynthetic, in photosynthesis the light independent reaction take place at. याद रखना फोटोसिंथेसिस के अंदर लाइट इंडिपेंडेंट रिएक्शन कहां होती है, तो आप कह सकते हैं कहां होती है, स्ट्रोमा में होती है। जैसे ये आपके पास क्लोरोप्लास्ट है, तो ये अपने पास एक क्लोरोप्लास्ट है। इस क्लोरोप्लास्ट में आप देख सकते हैं यहां पर इस तरीके से क्या होता है, यूं ये यहाँ पे आप कह सकते हैं ग्रेना सिस्टम होता है।
और इस ग्रेना सिस्टम में क्या होती है? लाइट रिएक्शन। और इस स्ट्रोमा सेक्शन में आप क्या कह सकते हो, यहाँ स्ट्रोमा में क्या होता है? डार्क रिएक्शन। तो लाइट रिएक्शन कहाँ होती है? ग्रेना में, और डार्क रिएक्शन कहाँ होती है? स्ट्रोमा में। डार्क रिएक्शन में लाइट की जरूरत नहीं होती, तो उसको बोलते हैं लाइट इंडिपेंडेंट रिएक्शन। तो आंसर क्या हो गया इसका? सेकंड ऑप्शन इसका आंसर हो गया। नेक्स्ट इसके बाद आगे देखें क्वेश्चन नंबर 27 के बाद आपका फेवरेट और मेरा फेवरेट क्वेश्चन नंबर 28 देखते हैं कौन सा है। Cellular organelle with membrane are, झिल्ली युक्त कोशिकांग है। तो बताओ मेम्ब्रेन किस किस में है भैया? ईआर में वन मेम्ब्रेन, राइबोसोम में जीरो मेम्ब्रेन, न्यूक्लियाई में जीरो मेम्ब्रेन, लाइसोसोम में वन मेम्ब्रेन, गोल्जी बॉडी में वन मेम्ब्रेन, माइटोकॉन्ड्रिया में टू मेम्ब्रेन, न्यूक्लियाई में zero, ribosome zero, mitochondria two. Chromosome में आप कह सकते हो मेम्ब्रेन नहीं होती है, सिर्फ प्रोटीन की लेयर है, तो वो लेयर है पेलिकल, वो मेम्ब्रेन नहीं है। मेम्ब्रेन किससे बनती है? लिपोप्रोटीन से बनती है। राइबोसोम जीरो, ईआर वन। तो बताओ ऐसा कौन सा ऑप्शन है जिसमें मेम्ब्रेन्स है? आंसर यहाँ पे कौन सा हो गया? सेकंड ऑप्शन हो गया। ठीक है, 29 बाल बियानी रिंग, वाह कौन सी बियानी? बाल बियानी। याद रखना बच्चों, बाल बियानी रिंग जो है वो क्या होती है? सीधी सी बात है, बाल बियानी रिंग जो है वो बाल बियानी क्रोमोसोम में होती है। क्रोमोसोम में क्या होता है? डीएनए। डीएनए किसका फॉर्मेशन करेगा? आरएनए का और प्रोटीन का। तो आप कह सकते हैं ये आरएनए प्रोटीन का फॉर्मेशन करेगी। थर्टी नंबर क्रोमोसोम की बात करें, थर्टी नंबर क्वेश्चन की बात करें, which of the following are not membrane bound? कौन सा मेम्ब्रेन बाउंड नहीं है? लाइसोसोम सिंगल मेम्ब्रेन से बाउंड है, मेसोसोम जो है आप कह सकते हैं खुद एक मेम्ब्रेन है, ठीक है। वैक्यूल जो है वो भी आप कह सकते हैं मेम्ब्रेन से बाउंड है, एक मेम्ब्रेन से बाउंड है। राइबोसोम जो वो कैसा होता है? मेम्ब्रेन बाउंड नहीं है। राइबोसोम कैसा होता है? मेम्ब्रेन लेस है। तो आंसर यहाँ पे कौन सा हो गया? आप कह सकते हैं फोर्थ ऑप्शन इसका हो गया। क्वेश्चन नंबर 31, अधिकतर कवकों में कोशिका भित्ति का एक प्रमुख अवयव कौन सा है? याद रखना, cell wall of fungi is mainly made up of peptido sorry chitin. और काइटिन जो वो क्या होता है? It is the polymer of N A G. तो बताओ फंजाई में सेल वॉल किससे बनेगी? काइटिन से बनेगी। 32, which one of the following cell organelle is enclosed by a single membrane? ऐसा कौन सा सेल ऑर्गेनेली है जो सिंगल मेम्ब्रेन से कवर होता है? तो एक तो बच्चों आप सेल बायोलॉजी वाले चैप्टर में ना ये चीज ध्यान रखें कि किसके बाहर कितनी मेम्ब्रेन है, ये एग्जाम में अक्सर पूछा जाता है। और अगर मान लो हम ऐसे क्वेश्चन को गलत कर देते हैं तो आप ये मान के चलो कि आप बहुत बड़े दानवीर हो, ठीक है, आप दानवीर कर्ण से बड़े हो। जो लल्लू क्वेश्चन है, जो गोचू क्वेश्चन है, अगर आप वो गलत कर रहे हो, अगर आप वो एग्जाम की झोली में डाल रहे हो, तो तुमसे बड़ा दानवीर तो बच्चों कर्ण भी नहीं है। देखिए आगे, Which one of the following cell organelle is enclosed by a single membrane? निम्न में से कौन सा कोशिकांग केवल एकल कला से घिरा है? क्लोरोप्लास्ट में दो मेम्ब्रेन होती है, लाइसोसोम में वन, माइटोकॉन्ड्रिया में टू, न्यूक्लियाई में जीरो। तो आंसर कौन सा हो गया यहाँ पर? लाइसोसोम हो गया। 33, माइटोकॉन्ड्रिया एंड क्लोरोप्लास्ट आर, सूत्रकणिका और क्लोरोप्लास्ट है सेमी ऑटोनोमस होते हैं, बिल्कुल सही बात है, सेमी ऑटोनोमस होते हैं। Formed by division of pre-existing organelle and they contain DNA but lack protein synthesis. No, mitochondria chloroplast semi autonomous है, वो मानते हैं कंप्लीट प्रोटीन नहीं बना सकते पर कुछ प्रोटीन तो बनाते ही है। तो ए यहाँ पे करेक्ट है बट बी यहाँ पर क्या है, फॉल्स है। तो A is true but B is false. तो आंसर 33 में कौन सा हो गया? सेकंड ऑप्शन हो गया। नेक्स्ट 34, सूक्ष्म नलिकाएं संगठक होती है, microtubules are the constitutes of. तो बच्चों माइक्रोट्यूबुल्स जो है वो उसमें क्या क्या होता है, माइक्रोट्यूबुल्स किस किसमें होती है? स्पिंडल फाइबर माइक्रोट्यूबुल से बनता है, सेंट्रियोल माइक्रोट्यूबुल से बनता है, सीलिया माइक्रोट्यूबुल से बनता है। सेंट्रियोल माइक्रोट्यूबुल्स होती है, याद करो सेंट्रियोल के अंदर क्या होता है, नाइन प्लस जीरो कंडीशन है। स्पिंडल फाइबर माइक्रोट्यूबुल्स में, क्रोमेटिन फाइबर में कोई माइक्रोट्यूबुल्स नहीं हुआ करती है, वो तो बच्चों डीएनए से आरएनए से बनता है। सेंट्रोसोम में है न्यूक्लियोसोम, न्यूक्लियोसोम में कोई माइक्रोट्यूबुल्स नहीं होता है, बल्कि न्यूक्लियोसोम किससे बनता है, H one A, sorry, H two A, H two B, H three, H four और डीएनए से बनता है। सेंट्रियोल में है, पेरोक्सिसोम में नहीं है, फ्लैजिला में है, सीलिया में है। तो ऐसा कौन सा है जिसमें माइक्रोट्यूबुल्स पाई जाती है? आंसर यहाँ पे कौन सा हो गया, फर्स्ट ऑप्शन हो गया। 35 देखते हैं, Water soluble pigments found in plant cell vacuole. Water soluble pigments किसमें होते हैं बच्चों? वाटर सोल्यूबल पिगमेंट्स होते हैं वैक्यूल में। याद करो वैक्यूल में 90% क्या होता है, सैप वैक्यूल में 90% क्या होता है, पानी। इसका मतलब जो उसमें पिगमेंट होगा वो पानी में तो सोल्यूबल होगा। कौन सा? एंथोसाइनिन और एंथोजेंथिन। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन कौन सा दे रखा है आपको, anthocyanin. Answer is third. 36, A complex of ribosome attached to a single strand of RNA is known as ribos. A complex of ribosome attached to a single strand of RNA is known polymer. Sorry, not polymer, polysome. याद रखना ये आपके पास में क्या होता है बच्चों, एमआरएनए, ये सिंगल होता है, वन होता है। इस एमआरएनए के साथ में अटैच क्या होगा, राइबोसोम, इस तरीके से। ये यहाँ पे है सेवेंटी एस राइबोसोम। तो देखो यहाँ पे बहुत सारे seventy S ribosome plus mRNA, इसे आप लोग क्या कहोगे, पॉलीसोम कहोगे। तो आंसर यहाँ पे हो गया फोर्थ ऑप्शन। पॉलीमर कुछ यहाँ पे है नहीं, ये पॉलीपेप्टाइड तो प्रोटीन को बोलते हैं, वो ये बनाएगा न कि ये खुद है। ओकाजाकी फ्रेगमेंट कहाँ पे आते हैं, डीएनए रेप्लिकेशन में, यहाँ पे कोई मतलब नहीं इसका। Answer is 4।
इसके बाद है 37, सेलेक्ट द रॉन्ग स्टेटमेंट। बच्चों जिंदगी में सेलेक्ट राइट को करना, बट क्वेश्चन में दे रखा है यहां तो आपको सेलेक्ट रॉन्ग को करना है। Select the wrong statement. Pili and fimbriae are mainly involved in motility of bacterial cell. शाबाश, बहुत गलत है। पिली का फंक्शन है कॉन्जुगेशन करना और फिम्ब्री का फंक्शन है अटैचमेंट होना। तो इसका जो है मोटिलिटी के साथ वो ही संबंध है, वो ही रिलेशन है जो गाय का भैंस के साथ है, मतलब कोई रिलेशन नहीं है। Cyanobacteria lack flagellated cell. Cyanobacteria में आप कह सकते हैं कि फ्लैजिलेटेड सेल नहीं होती है। साइनोबैक्टीरिया हमेशा ग्राम नेगेटिव है, ध्यान रखना भाई, हेलो ध्यान रखना, साइनोबैक्टीरिया ग्राम नेगेटिव, उसमें कभी फ्लैजिला नहीं पाया जाता, एब्सेंट होता है। Mycoplasma is a wall-less micro, बिल्कुल सही है। Bacterial cell wall is made up of peptidoglycan, बिल्कुल सही है। आंसर कौन सा हो गया? First option. 38, किस कोशिकीय अंगक में जल अपघटनी एंजाइम होते हैं? A cell organelle containing hydrolytic enzyme. याद रखना microsome, mesosome, ribosome, ribo sorry lysosome, आप कह सकते हैं यहाँ पे लाइसोसोम। लाइसोसोम जो है बच्चों इसमें हुआ करते हैं डाइजेस्टिव एंजाइम, और लाइसोसोम के ये डाइजेस्टिव एंजाइम जो होते हैं, ये जो यहाँ पे डाइजेस्टिव एंजाइम होते हैं वो क्या करते हैं, वो सबस्टांस को डाइजेस्ट करते हैं। और लाइसोसोम के यहाँ पर डाइजेस्टिव एंजाइम जो होते हैं, ये डाइजेस्टिव एंजाइम किस नेचर के होते हैं, ये होते हैं हाइड्रोलाइटिक नेचर के। तो आंसर यहाँ पे हो गया लाइसोसोम। आगे देखिए इसके बाद में 39, which of the following rRNA act as structural RNA as well as ribozyme in bacteria। याद रखना राइबोजाइम बच्चों वही बात आ गई ना, मतलब मैं जो आपको बोल रहा हूं ना वो आपके एग्जाम का क्वेश्चन है, अब वो हो कोई सा भी सकता है। तो याद रखना बैक्टीरिया में जो राइबोजाइम है बच्चों किससे बनता है, 23 एस आरएनए से बनता है। बार बार बच्चों उसी के आसपास से क्वेश्चन पुटअप होता है एग्जाम में। 40, which of the following components provide stick, sticky character to the, वही बात भाई, चिपकना है, अटैच होना है, तो अटैच किससे होते हैं आप? अटैच बच्चों आप यहां से होते हैं फिम्ब्री से, ठीक है। अब इस क्वेश्चन के अंदर अगर आप कंडीशन देखें तो इस बैक्टीरिया को किसी सरफेस के साथ अटैच होना है, अटैच किससे होगा? फिम्ब्री से। अब ऑप्शन ही नहीं है तो आप इसमें से चूज करो, बताओ अटैच किससे हो गए? अटैच होते हैं सबसे बाहर वाले सरफेस से, जो बैक्टीरिया में सबसे बाहर होगा उसी के थ्रू अटैच होगा। और बताओ बैक्टीरिया में कौन सी लेयर सबसे बाहर होती है? Answer glycocalyx, third option. 41, Which of the following cell organelle is responsible for extracting energy from carbohydrate to form ATP? बच्चों ये आपको सीधी सी बात है, रेस्पिरेशन के बारे में पूछ रहा है। रेस्पिरेशन में क्या होता है? रेस्पिरेशन में ग्लूकोज आता है, कार्बोहाइड्रेट आएगा और बताओ उससे फॉर्मेशन किसका होगा? एटीपी का होगा। और रेस्पिरेशन कहाँ होता है? माइटोकॉन्ड्रिया में होता है। माइटोकॉन्ड्रिया ही तो रेस्पॉन्सिबल किसके लिए है? रेस्पिरेशन के लिए है। आगे देखिए 41 में 3 हो गया। 42, which of the following is true for nucleolus? Nucleolus की बात कर रहा है, याद रखना बच्चों एग्जाम में न्यूक्लियस और न्यूक्लियोलस में ध्यान रखना। कई बार बच्चों पे क्या होता है, एग्जाम का प्रेशर रहता है जिससे वो न्यूक्लियस को और न्यूक्लियोलस को एक ही समझ लेता है, आता उसको पूरा है बट एग्जाम का प्रेशर है भाई, वो अपने को बचना है, अपने को बस उस प्रेशर से बाहर निकल के आना है। न्यूक्लियस के अंदर क्या होता है? न्यूक्लियोलस होता है। True for nucleolus. It take part in spindle formation. बच्चों स्पिंडल फॉर्मेशन का इससे कोई मतलब नहीं है। It is a site of active ribosomal rRNA synthesis. बिल्कुल आरआरएनए जो है उसका फॉर्मेशन ही किससे होता है? न्यूक्लियोलस से होता है। तो न्यूक्लियोलस को बोलते हैं राइबोसोम फैक्ट्री, ठीक है, क्योंकि वो राइबोसोम में क्या होता है, आरआरएनए वो ये बनाता है। It is a membrane bound structure, no membrane bound नहीं होती है। Larger nucleoli are present in dividing cell. Dividing cell में भैया न्यूक्लियोलस होता ही नहीं है, लार्ज तो बहुत दूर की बात है। तो आंसर यहाँ पे कौन सा हो गया? दूसरा। 43, the Golgi complex participate in, Golgi body का फंक्शन क्या है? रेस्पिरेशन करना नहीं, मेसोसोम करेगा बैक्टीरिया में। बैक्टीरिया में बच्चों गोल्जी बॉडी होती नहीं है। Activation amino acid no, formation, मैंने कहा था ना आपको गोल्जी बॉडी के तीन फंक्शन थे, ट्रांसफॉर्मेशन, सिक्रेशन और पैकेजिंग। तो देखो ये सिक्रेशन करता है, तो आंसर क्या हो गया इसका? Third. 44, Nissl body are mainly made up of. Nissl body बच्चों क्या है? न्यूरॉन के अंदर जो साइटोन होता है, न्यूरॉन के अंदर आप कह सकते हैं निजल बॉडी पाई जाती है, आरईआर के टुकड़े होते हैं जिसमें कुछ आरईआर है और कुछ क्या होते हैं, फ्री राइबोसोम होते हैं। आंसर हो गया 44, ठीक है। 45, which among the following is not a prokaryote? कौन सा प्रोकैरियोट नहीं है? नोस्टोक एक ब्लू ग्रीन एल्गी है, प्रोकैरियोटिक है। ये भी क्या है? ब्लू ग्रीन एल्गी है। माइकोबैक्टीरियम क्या है? ये बैक्टीरिया है, प्रोकैरियोटिक हो गया। सेकेरोमाइसिस बच्चों यहाँ पे कौन है? यीस्ट, और यीस्ट जो है वो क्या होता है? फंजाई, और फंजाई जो प्रोकैरियोटिक नहीं है बल्कि क्या है वो यूकैरियोटिक है। तो आंसर यहाँ पे कौन सा हो गया? फोर्थ ऑप्शन हो गया। आगे देखते हैं 46, निम्न में से सूत्र कणिका से संबंधित कौन सा कथन अनुचित है? Wow, which of the following statement regarding mitochondria is incorrect? Inner membrane is convoluted with infolding, बिल्कुल सही है। माइटोकॉन्ड्रिया की जो अंदर वाली मेम्ब्रेन है, याद करो वो क्रिस्टी के फॉर्म में इनफोल्डेड होती है। Mitochondria matrix contain single circular DNA molecule and ribosome, बिल्कुल सही भाई। Outer membrane is permeable to monomers of carbohydrates, fat and protein, बिल्कुल सही है। याद करो माइटोकॉन्ड्रिया के आउटर मेम्ब्रेन में पोरिन प्रोटीन है जिससे उसकी परमेबिलिटी क्या होती है, बढ़ जाती है। Enzyme of ETS are embedded in outer membrane, no no no, mitochondria की इनर मेम्ब्रेन में ईटीएस के एंजाइम है, न कि आउटर मेम्ब्रेन में है। 47 की बात करें, which of the following statement is not correct, निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? Lysosome are membrane bound structure, बिल्कुल सही है। Lysosome are formed by the process of packaging in the endoplasmic reticulum, not endoplasmic reticulum, Golgi body जो है वहां से बनता है। लाइसोसोम है न्यूमरस हाइड्रोलाइटिक एंजाइम, बिल्कुल सही है। The hydrolytic enzyme of lysosome are actively under acidic pH, बिल्कुल सही। तो करेक्ट आंसर यहाँ पे कौन सा हो गया? सेकंड ऑप्शन है। सेकंड ऑप्शन करेक्ट क्यों है? क्योंकि यहाँ पे आप कह सकते हैं गोल्जी बॉडी आना चाहिए था। 48, the concept of omni cellula e cellula is given by, तो आप कह सकते हैं सबसे पहले रुडोल्फ विर्चो जो है उसने बताया था भाई सेल थ्योरी सबसे पहले दी थी स्लाइडेन स्वान ने। स्लाइडेन स्वान ने कहा कि all organisms are made up of cells and their product. फिर लोगों ने पूछा अरे भैया ये तो बताओ ये ससुरी सेल आती कहां से है? तो उसने क्या कहा, उसने कहा कि सेल कहां से आती है? अच्छा अच्छा, स्लाइडेन ने स्वान को देखा, स्वान ने स्लाइडेन को देखा और बाजी मार ली रुडोल्फ विर्चो ने कि हम बताते हैं नई सेल कहां से आती है। New cells are arrived from pre existing cell, that was omni cellula e cellula. तो बताओ स्टेटमेंट किसने दिया सबसे पहले? रुडोल्फ विर्चो ने दिया था। 49, which of the following statement inclusion bodies is incorrect? याद रखना इंक्लूजन बॉडी के बारे में कौन सा सही नहीं है, मतलब गलत है। They lie free in cytoplasm, okay. Represent reserve material for cytoplasm, okay. They are not membrane bound, okay. They are involved in ingestion of food particles. याद रखना ये जो है वो फूड पार्टिकल्स को कवर करते हैं, तो याद रखना इस कंडीशन में यहां पर स्टेटमेंट क्या हो गया, गलत हो गया। तो आंसर यहाँ पे कौन सा है, फोर्थ ऑप्शन है। ये इंजेशन ऑफ फूड पार्टिकल नहीं है बल्कि रिजर्व मटेरियल है, यहाँ पर ही होते हैं। क्वेश्चन नंबर 50, यहाँ पे आपको मैचिंग करनी है, मैचिंग तो हमने को करनी आनी चाहिए।
क्रिस्टी है, थाइलेकोइड है, सेंट्रोमियर है, सिस्टर्नी है। बताओ primary constriction in chromosome, chromosome के अंदर जो प्राइमरी कॉन्स्ट्रिक्शन है उस प्राइमरी कॉन्स्ट्रिक्शन का नाम क्या होता है? सेंट्रोमियर होता है। Disc shape sac in Golgi apparatus, याद करो गोल्जी बॉडी के अंदर इस तरीके से बच्चों आप डिस्क लाइक स्ट्रक्चर देखते हो, उसका नाम क्या होता है? सिस्टर्नी होता है। इनफोल्डिंग ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया, माइटोकॉन्ड्रिया में जो इनफोल्डिंग है, याद करो उस इनफोल्डिंग का नाम क्या होता है? क्रिस्टी। और flat membrane sac stroma of plastid, उसे आप लोग क्या कहेंगे? थाइलेकोइड। देखो पहले भी ऐसा क्वेश्चन आया था ना, तो इसका आंसर बच्चों आप क्या कहोगे? ए में थ्री, बी में फोर, ए में थ्री, बी में फोर, सी में वन और डी में टू। आंसर यहाँ पे कौन सा हो गया? सेकंड आपका यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर 51 देखते हैं। Which of the following is an incorrect statement? Microbodies are present both in plant and animal cell. बिल्कुल सही है बच्चों, माइक्रोबॉडी दोनों में होती है। The perinuclear space form a barrier between the material present inside the nucleus and that of the cytoplasm. Perinuclear space, जैसे मान लो ये आपके पास सेल है, ये न्यूक्लियस है, तो न्यूक्लियस के दोनों मेम्ब्रेन के बीच में क्या होता है? Perinuclear space. तो साइटोप्लाज्म एंड न्यूक्लियोप्लाज्म के बीच देखो बच्चों बैरियर कौन है? ये स्पेस यहाँ बैरियर है। न्यूक्लियर पोर, फिर आपको पता भी होना चाहिए, ऐसे न्यूक्लियस की जो बच्चों मेम्ब्रेन है यूँ बताओ उस मेम्ब्रेन में क्या बनते हैं? पोर। इन पोर के थ्रू क्या होता है? सबस्टांस सेल के अंदर बाहर, न्यूक्लियस के अंदर बाहर जाते रहते हैं। तो nuclear pore act as passage for proteins and RNA molecule in both direction between nucleus and cytoplasm, बिल्कुल सही है। Mature sieve tube element possess a conspicuous nucleus, no. Mature sieve tube में बच्चों न्यूक्लियस क्या होता है? एब्सेंट होता है। तो आंसर यहाँ पे हो गया फोर्थ। नेक्स्ट यहाँ 52 की बात करें, Which of the following statement with respect to endoplasmic reticulum is incorrect? SER is devoid ribosome, बिल्कुल सही भाई। SER में अगर आप राइबोसोम ढूंढो तो आपको राइबोसोम के नाम पर वहां पर कुछ नहीं मिलेगा। In prokaryotic cell only RER is present, ना मुन्ना ना, RER क्या, उसमें कोई भी आर नहीं होती है। SER site of lipid synthesis, बिल्कुल सही है। RER has ribosome attached to ER, बिल्कुल यहाँ पे सही स्टेटमेंट है। तो बताओ यहाँ पे करेक्ट आंसर कौन सा हो गया? रॉन्ग आपको यहाँ पूछ रहा था, आंसर यहाँ पे हो गया दूसरा। 53 की बात यहाँ पे करें, select incorrect statement with reference to mitosis. वाह, माइटोसिस की बात पूछ रहे हैं और उसमें आपको बताना कौन सा है, बताना आपको इनकरेक्ट है। Spindle fibre attach to centromere of chromosome, okay. Chromosome Decondense at telophase, तो क्रोमोसोम जो आप क्या कह सकते हो डीकंडेंस कहां पे होता है, आप ये बच्चों क्वेश्चन एक जो है, अब यहाँ स्पिंडल फाइबर भी है, ठीक है, और मेटाफेज मियोसिस की बात भी कर रहा है, दोनों का एक कंबाइंड क्वेश्चन हो गया एक तरीके से। हम ये क्वेश्चन बच्चों वहां पर भी लेंगे, ऐसी बात नहीं है। क्रोमोसोम डीकंडेंस एट टेलोफेज, ठीक है। Splitting of centromere occur at anaphase, all the chromosome lie at the equator at metaphase. Okay, तो गलत आपको यहाँ पूछा है, तो गलत बताओ यहाँ पे कौन सा हो गया, chromosome decondense in telophase, chromosome जो है टेलोफेज में डीकंडेंस हो रहा है। Splitting of centromere occurs at anaphase, और splitting fibre, spindle fibre attach to centromere, बच्चों सेंट्रोमियर ऑफ क्रोमोसोम, ठीक है। तो यहाँ पे आपको कौन सा पूछा है, गलत पूछा है, जरा देख लेते हैं। तर्कु तंतु गुणसूत्र के गुणसूत्र बिंदु से जुड़ते हैं, अंत्यावस्था में गुणसूत्र असंगठित होता है, गुणसूत्र बिंदु का विखंडन पश्चावस्था में होता है, और मध्यावस्था में सभी गुणसूत्र इक्वेटर पड़े होते हैं। अब देखिए इसका आंसर कैसे करेंगे अपन, तो देखो इसके अंदर spindle fibre attach to centromere यहां पे आ गया, यहां पे आना चाहिए था क्या, काइनेटोकोर। इस तरीके से आप कह सकते हैं क्रोमोसोम होता है और इसके काइनेटोकोर से अटैच क्या होता है, spindle fibre. Next question number 54, if the pH in lysosome is incorrect is increased to alkaline, what will be the outcome? Lysosome के अंदर बच्चों याद रखना एंजाइम होते हैं डाइजेस्टिव एंजाइम, और लाइसोसोम के डाइजेस्टिव एंजाइम एसिडिक पीएच पर काम करते हैं। अगर पीएच आपने एल्कलाइन कर दी, क्षारीय कर दी, तो सारे एंजाइम काम करना बंद कर देंगे। तो देखते हैं, lysosome enzyme will be released, no. Lysosome enzyme will be more active, no. Hydrolytic enzyme, lysosome के एंजाइम हाइड्रोलाइटिक ही होते हैं। विल फंक्शन मोर एफिशिएंसी या इनएक्टिव, तो आंसर बच्चों यहाँ पे कौन सा हो गया, इनएक्टिव। उसको एसिडिक एंजाइम जो है वो एसिडिक पीएच पर ही काम करना उसको पड़ता है। आगे देखिए लास्ट बच्चों यहाँ पे क्वेश्चन 55, रोगजनक बैक्टीरिया में प्रतिजीवियों के प्रति प्रतिरोध किसमें परिवर्तन से होता है? Pathogenic bacteria gain resistance to antibiotic due to changes in their. याद रखना बच्चों का रेजिस्टेंस यहां पे आ रहा है, तो रेजिस्टेंस का सीधा सीधा मतलब किससे होता है, आप कह सकते हैं डीएनए। किसका डीएनए? Special DNA. और बताओ प्रोकैरियोटिक में स्पेशल डीएनए कौन सा होता है? एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल डीएनए। कौन सा? प्लाज्मिड यहां पे है। तो बच्चों आज हमने सोल्व किया है सेल बायोलॉजी फर्स्ट के क्वेश्चंस। उम्मीद है आपको इसमें बेहद मजा आया होगा। बाकी बात करेंगे नेक्स्ट टर्न पे। Thank you.